मामला थाना गुवर्धन इस्तित अडिंक कस्बे के राजपुर गाउं का है यहां बीती रातरी को अग्यात चोरों ने बंद मकान से लाखों के जेवरातों पर हाथ साफ कर दिया प्राप्त जानकारी के अनुसार रादेलाल निवासी राजपुर रोजाना की तरह अपने बच्चों सहित घर में सो रहा था वही बीती रात्री को अज्यात चोरों ने घर में घुस कर बंद कमरे सितारों की नगदी और लाखों के आभूशनों पर हाथ साफ कर दिया घटना की जानकारी मकान स्वामी को तब हुई जब वह सुगर जगा जैसे ही उसने चोरी का द्रश्य अपने घर में देखा उसके पैरों तले जमीन खिसक गई जिसकी सूचना मकान स्वामी राधेलाल ने अडिंग पुलिस चौकी को दी वही सूचना पाकर मौके पर पहुची पुलिस ने घटना की जानच शुरू कर दी है साथ ही घटना को लेकर पीडिक महिला ने मीडिया को जानकारी दी 30 की कुछ नगदी वे थी क्या चालिस कज नघ पulk आपो किने वहां चली सब्सक्राइब